हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। आज हम राजस्थान कला एवं संस्कृति में राजस्थान की हस्तकलाओं के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। राजस्थान की हस्तकलाएं, स्वर्ण चांदी हस्तकला। पहले किसके बारे में बात करेंगे? स्वर्ण चांदी हस्तकला। स्वर्ण चांदी हस्तकला। नंबर एक, जेम्स एंड ज्वेलरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। जेम्स एंड ज्वेलरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। नंबर दो, थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़ की। थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़ की। थेवा कला क्या होती है? कांच पर हरे रंग को आधार मानकर स्वर्णिम नक्काशी करना थेवा कला का आदि पुरुष नाथू जी को माना जाता है। थेवा कला क्या होती है? कांच पर हरे रंग को आधार मानकर स्वर्णिम नक्काशी करना थेवा कला कहलाता है। थेवा कला का आदि पुरुष किसको माना जाता है? नाथू जी को। सेवा थेवा कला का आदि पुरुष किसे माना जाता है? नाथू जी को माना जाता है। नंबर तीन, कुंदन कला। नंबर तीन, कुंदन कला। कुंदन कला कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। कुंदन कला कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। कुंदन कला क्या होती है? स्वर्ण आभूषणों पर रतन जड़ाई कुंदन कला कहलाती है। कुंदन कला क्या होती है? स्वर्ण आभूषणों पर रतन जड़ाई। और कुंदन कला कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। नंबर चार, तारकशी के जेवर। तारकशी के जेवर कहाँ पर के प्रसिद्ध है? नाथद्वारा राजसमंद के। तारकशी के जेवर कहाँ के प्रसिद्ध है? नाथद्वारा राजसमंद के। तारकशी क्या होती है? तारकशी होती है चांदी के पतले पतले तारों को जेवर से बनाना। तारकशी क्या होती है? चांदी के पतले पतले तारों को जेवर से बनाना क्या कहलाता है? तारकशी। कोफतगिरी। कोफतगिरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और अलवर की। कोफतगिरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और अलवर की। फौलाद की वस्तुओं पर सोने के तार की जड़ाई क्या कहलाती है? कोफतगिरी। फौलाद की वस्तुओं पर सोने के तार की जड़ाई क्या कहलाती है? कोफतगिरी। और कोफतगिरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और अलवर की। कोफतगिरी, फौलाद की वस्तु पर सोने के तार की जड़ाई क्या कहलाती है? कोफतगिरी। तहनीसा। नंबर छह, तहनीसा। तहनीसा अलवर और उदयपुर की प्रसिद्ध है। तहनीसा कहाँ की प्रसिद्ध है? अलवर और उदयपुर की। तहनीसा क्या होती है? तहनीसा होती है डिजाइनों को गहरा करके उसमें तार की जड़ाई करना तहनीसा कहलाता है। डिजाइनों को गहरा करके उसमें तार की जड़ाई करना क्या कहलाता है? तहनीसा। और तहनीसा कहाँ की प्रसिद्ध है? अलवर और उदयपुर की। तहनीसा, तहनीसा डिजाइन को गहरा करके उसमें तार की जड़ाई करना तहनीसा कहलाता है।
नंबर दो कसीदाकारी हस्तकला। नंबर दो कसीदाकारी हस्तकला। नंबर दो कसीदाकारी हस्तकला। नंबर दो में नंबर एक है जरदोजी जयपुर की प्रसिद्ध है। जरदोजी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। जरदोजी क्या होती है? कपड़े पर सुनहरे धागे की कढ़ाई जरदोजी कहलाती है। जरदोजी क्या होती है? कपड़े पर सुनहरे धागे की कढ़ाई जरदोजी कहलाता है। और जरदोजी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। नंबर दो गोटे के कार्य। गोटे के कार्य कहाँ पर है, के प्रसिद्ध है? गोटे के कार्य जयपुर और खंडेला सीकर के प्रसिद्ध हैं। गोटे के कार्य कहाँ के प्रसिद्ध है? जयपुर और खंडेला सीकर के प्रसिद्ध हैं। गोटे के प्रकार है लप्पा लप्पी, किरण, गोखरू, बाकली, बीजिया, मुकेश और नक्शी। गोटे के प्रकार हैं लप्पा लप्पी, किरण, गोखरू, बाकली, बीजिया, मुकेश और नक्शी। नंबर तीन संगमरमर हस्तकला। संगमरमर हस्तकला। संगमरमर हस्तकला। मार्बल की मूर्तियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? मार्बल की मूर्तियाँ जयपुर और थानागाजी अलवर। मार्बल की मूर्तियाँ जयपुर और थानागाजी अलवर की प्रसिद्ध हैं। और रमकड़ा उद्योग कहाँ का प्रसिद्ध है? नंबर दो रमकड़ा उद्योग कहाँ का प्रसिद्ध है? गलियाकोट डूंगरपुर का। रमकड़ा उद्योग कहाँ का प्रसिद्ध है? गलियाकोट डूंगरपुर का। रमकड़ा उद्योग क्या होता है? सोपस्टोन को तराश कर बनाई गई वस्तुएं। रमकड़ा उद्योग क्या होता है? सोपस्टोन को तराश कर बनाई गई वस्तुएं रमकड़ा उद्योग कहलाते हैं। नंबर चार लाख हस्तकला। नंबर चार लाख हस्तकला। लाख हस्तकला में कौन सी प्रसिद्ध है? लाख की चूड़ियाँ। लाख की हस्तकला में नंबर एक लाख की चूड़ियाँ। लाख की चूड़ियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और जोधपुर की। लाख नंबर दो लाख के आभूषण। लाख के आभूषण कहाँ के प्रसिद्ध है? उदयपुर के। लाख के आभूषण कहाँ के प्रसिद्ध है? उदयपुर के। नंबर पाँच चंदन एवं हाथी दांत हस्तकला। नंबर पाँच चंदन एवं हाथी दांत हस्तकला। चंदन एवं हाथी दांत हस्तकला। नंबर एक चंदन की वस्तुएं। चंदन की वस्तुएं कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। चंदन की वस्तुएं कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। नंबर दो हाथी दांत की वस्तुएं कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर, उदयपुर, भरतपुर, मेड़ता और पाली की। चंदन की वस्तुएं तो जयपुर की प्रसिद्ध है। और नंबर दो हाथी दांत की वस्तुएं जयपुर, उदयपुर, भरतपुर, मेड़ता और पाली। मेड़ता कहाँ पर है? नागौर में। मेड़ता और पाली की प्रसिद्ध है।
नंबर छः लकड़ी हस्तकला। नंबर छः लकड़ी हस्तकला। लकड़ी हस्तकला कहाँ की प्रसिद्ध है? लकड़ी हस्तकला में नंबर एक काष्ठ कला। लकड़ी हस्तकला में नंबर एक क्या है? काष्ठ कला। काष्ठ कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बस्सी, चित्तौड़गढ़ और जेठाना डूंगरपुर। काष्ठ कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बस्सी, चित्तौड़गढ़ और जेठाना डूंगरपुर की। कट नंबर दो कठपुतलियाँ बनाना। कठपुतलियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर की। कठपुतलियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर की। नंबर तीन नक्काशीदार किवाड़। नक्काशीदार किवाड़ कहाँ के प्रसिद्ध है? शेखावाटी और बीकानेर के। नक्काशीदार किवाड़ कहाँ के प्रसिद्ध है? शेखावाटी और बीकानेर के। नंबर सात कागज हस्तकला। नंबर सात कागज हस्तकला। कागज हस्तकला में नंबर एक है कागज बनाने की कला। कागज बनाने की कला कहाँ से आई? सांगानेर और सवाई माधोपुर। कागज बन, बनाने की कला कहाँ की प्रसिद्ध है? सांगानेर और सवाई माधोपुर की। नंबर दो पेपर मेसी। पेपर मेसी यानी कुट्टी मिट्टी। पेपर मेसी क्या होती है? कुट्टी मिट्टी। और ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। पेपर मेसी कुट्टी मिट्टी को कहते हैं और ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। पेपर मेसी क्या होती है? कागज की लुगदी या मुल्तानी मिट्टी या कुट्टी एवं गोंद के पेस्ट की से वस्तुएं बनाना। पेपर मेसी क्या होती है? कुट्टी मिट्टी होती है जो कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। कागज की लुगदी या मुल्तानी मिट्टी या कुट्टी एवं गोंद के पेस्ट से वस्तुएं बनाना क्या कहलाता है? पेपर मेसी कहलाता है। नंबर आठ पोट्री हस्तकला। नंबर आठ पोट्री हस्तकला। नंबर आठ पोट्री हस्तकला। पोट्री हस्तकला में नंबर एक है ब्लू पाटरी। पोट्री हस्तकला में नंबर एक है ब्लू पाटरी। ब्लू पाटरी कहाँ की प्रसिद्ध है? ये कहाँ से आई? पर्शिया ईरान से। ब्लू पाटरी का आगमन कहाँ से हुआ? पर्शिया ईरान से। और इसे कौन लेकर आए थे? सवाई मानसिंह प्रथम के काल में आगमन। इसका आगमन कब हुआ? सवाई मानसिंह प्रथम के काल में इसका आगमन हुआ और सवाई राम सिंह द्वितीय के काल में यह विकसित हुई। सवाई राम सिंह द्वितीय के काल में यह विकसित हुई। और इसके कलाकार कौन हैं? श्री कृपाल सिंह शेखावत। श्री कृपाल सिंह शेखावत इसके क्या हैं? कलाकार। नंबर दो ब्लैक पोट्री। ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? कोटा की। ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? कोटा की। नंबर तीन सुनहरी पोट्री। सुनहरी पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। सुनहरी पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। नंबर चार कागजी पोट्री। कागजी पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? अलवर की। कागजी पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? अलवर की। नंबर नौ चमड़ा हस्तकला। चमड़ा हस्तकला। चमड़ा हस्तकला में नंबर एक नागरी मोजड़िया। नागरी मोजड़िया कहाँ की प्रसिद्ध है? नागौरी मोजड़िया कहाँ की प्रसिद्ध है? नागौरी। नागौरी मोजड़िया। नागौरी मोजड़िया।
नागौरी मोजड़ियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और जोधपुर की। बिनोटा क्या होता है? दूल्हा दुल्हन की जूतियाँ। दूल्हा दुल्हन की जूतियाँ को क्या कहते हैं? बिनोटा। नंबर दो, कसीदा वाली जूतियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? जालोर और भीनमाल की। जालोर और भीनमाल की। कसीदा वाली जूतियाँ जालोर और भीनमाल की प्रसिद्ध हैं। नंबर दस, धातु हस्तकला। धातु हस्तकला कहाँ की प्रसिद्ध है? धातु हस्तकला। धातु हस्तकला में नंबर एक, कृषि के लोहे के औजार कहाँ के प्रसिद्ध है? लोहे, नागौर के। कृषि के लोहे के औजार कहाँ के प्रसिद्ध है? नागौर के। और बादला कहाँ का प्रसिद्ध है? जोधपुर का। बादला कहाँ का प्रसिद्ध है? जोधपुर का। बादला क्या होता है? जस्ते से निर्मित पानी को ठंडा करने का पात्र होता है। बादला क्या होता है? ये जस्ते से निर्मित होता है और पानी को ठंडा करने का ये पात्र होता है। जस्ते से निर्मित पानी को ठंडा करने का पात्र क्या कहलाता है? बादला कहलाता है। नंबर तीन, पीतल की वस्तुएँ। पीतल की वस्तुएँ जयपुर और अलवर की प्रसिद्ध है। पीतल की वस्तुएँ कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर और अलवर की। नंबर चार, तलवार बनाना। तलवार कहाँ की प्रसिद्ध है? सिरोही, उदयपुर और अलवर। तलवार कहाँ की प्रसिद्ध है? सिरोही, उदयपुर और अलवर की। तीर कमान। नंबर पाँच, तीर कमान। तीर कमान कहाँ के प्रसिद्ध है? चंदू जी का गढ़ा। चंदू जी का गढ़ा कहाँ का है? कहाँ पर है? बांसवाड़ा। चंदू जी का गढ़ा बांसवाड़ा और बोडीगामा डूंगरपुर के तीर कमान प्रसिद्ध हैं। तीर कमान कहाँ के प्रसिद्ध है? चंदू जी का गढ़ा बांसवाड़ा और बोडीगामा डूंगरपुर के तीर कमान प्रसिद्ध हैं। नंबर ग्यारह, चित्रांकन हस्तकला। नंबर ग्यारह, चित्रांकन हस्तकला। चित्रांकन हस्तकला में हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ की प्रसिद्ध है। नंबर एक, फड़ चित्रांकन। नंबर एक, फड़ चित्रांकन। फड़ चित्रांकन कहाँ की प्रसिद्ध है? शाहपुरा भीलवाड़ा की। फड़ चित्रांकन कहाँ की प्रसिद्ध है? शाहपुरा भीलवाड़ा की। नंबर दो, पिछवाइयाँ। पिछवाइयाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथ द्वारा राजसमंद की। पिछवाड़ा कहाँ की, पिछवाइयाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथ द्वारा राजसमंद की। पिछवाइयाँ क्या होती है? कृष्ण प्रतिमा के पीछे काले कपड़े पर कृष्ण लीला का चित्रांकन पिछवाइया कहलाता है। पिछवाइया क्या होता है? कृष्ण प्रतिमा के पीछे काले कपड़े पर कृष्ण लीला का चित्रांकन करना पिछवाइया कहलाता है। नंबर तीन, मैथेरन कला। मैथेरन कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर। मैथेरन कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर। मैथेरन कला क्या होता है? पौराणिक कथाओं पर आधारित देव देवताओं के भित्ति चित्र। मैथेरन कला क्या होता है? पौराणिक कथाओं के आधार पर, पौराणिक कथाओं के आधार पर पर आधारित देवताओं के भित्ति चित्र।
पौराणिक कथाओं पर आधारित देवताओं के भित्ति चित्र क्या कहलाते हैं? मैथेरन कला। उस्ता कला नंबर चार, उस्ता कला। उस्ता कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। उस्ता कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। उस्ता कला क्या होती है? ऊँट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी। उस्ता कला क्या होती है? ऊँट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी उस्ता कला कहलाती है। नंबर पाँच, टेराकोटा। टेराकोटा क्या होता है? मिट्टी के बर्तनों पर। टेराकोटा क्या होता है? मिट्टी के बर्तनों पर काम करना टेराकोटा कहलाता है। टेराकोटा कहाँ का प्रसिद्ध है? टेराकोटा टेराकोटा मोलेला राजसमंद बसवा बसवा और दौसा और महरौली भरतपुर, महरौली और भरतपुर। टेराकोटा मोलेला राजसमंद बसवा दौसा महरौली और भरतपुर का टेराकोटा प्रसिद्ध है। नंबर दो, सुनहरी टेराकोटा। सुनहरी टेराकोटा कहाँ का प्रसिद्ध है? बीकानेर। सुनहरी टेराकोटा कहाँ का प्रसिद्ध है? बीकानेर। नंबर तीन, कागची टेराकोटा। कागची टेराकोटा कहाँ का प्रसिद्ध है? अलवर का। कागची टेराकोटा कहाँ का प्रसिद्ध है? अलवर का। नंबर बारह, कपड़े की बुनाई। नंबर बारह, कपड़े की बुनाई। कपड़े की बुनाई में देखते हैं कहाँ कहाँ की प्रसिद्ध है। पेचवर्क शेखावटी क्षेत्र का प्रसिद्ध है। पेचवर्क क्या होता है? रंगीन कपड़ों की कतरने को जोड़कर कपड़ा बनाना। रंगीन कपड़े की कतर कतरनों को जोड़कर कपड़ा बनाना। पेचवर्क कहाँ का प्रसिद्ध है? शेखावटी क्षेत्र का। और पेचवर्क क्या होता है? रंगीन कपड़ों की कतरनों को जोड़कर कपड़ा बनाना। नंबर दो, टसर। टसर कहाँ की प्रसिद्ध है? कोटा, बांसवाड़ा और उदयपुर। टसर कहाँ का प्रसिद्ध है? कोटा, बांसवाड़ा और उदयपुर का। टसर क्या होता है? रेशम की प्राप्ति हेतु अर्जुन के वृक्ष लगाना टसर कहलाता है। टसर क्या होता है? रेशम की प्राप्ति हेतु अर्जुन के वृक्ष लगाना क्या कहलाता है? टसर कहलाता है। नंबर तीन, दरी बनाना। नंबर तीन, दरी बनाना। दरी कहाँ की प्रसिद्ध है? टाकला, नागौर, लवाड़, दौसा और सालावास और जोधपुर। दरी कहाँ की प्रसिद्ध है? टाकला, नागौर, लवाड़, दौसा, सालावास और जोधपुर। वियना एवं फारसी पद्धति के गलीचे कहाँ के प्रसिद्ध है? बीकानेर के। वियना एवं फारसी पद्धति के गलीचे कहाँ के प्रसिद्ध है? बीकानेर के। नमदे कहाँ के प्रसिद्ध है? नंबर पाँच, नमदे कहाँ के प्रसिद्ध है? टोंक और बीकानेर के। नमदे कहाँ के प्रसिद्ध है? टोंक और बीकानेर के। नंबर छः, कोटा डोरिया कहाँ की प्रसिद्ध है? कैथून कोटा की। कोटा डोरिया कहाँ की प्रसिद्ध है? कैथून कोटा की। कैसे कोटा डोरिया, कैसे कैथून कोटा। मसूर या की साड़ियाँ भी कहाँ की प्रसिद्ध है? कैथून कोटा की। मसूर की मसूरिया पहाड़ियाँ, मसूर की साड़ियाँ भी कहाँ की प्रसिद्ध है? कैथून कोटा और मांगरोल बारा की। मसूरिया पहाड़ की साड़ियाँ कहाँ की प्रसिद्ध है? कैथून कोटा और मांगरोल बारा।
नंबर आठ, मलमल। मलमल कहाँ की प्रसिद्ध है? तनसुख जोधपुर और मथानिया जोधपुर। मलमल कहाँ की प्रसिद्ध है? तनसुख जोधपुर और मथानिया जोधपुर की मलमल प्रसिद्ध है। पाव रजाई कहाँ की प्रसिद्ध है? पाव रजाई जयपुर की प्रसिद्ध है। पाव रजाई कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की प्रसिद्ध है। खेसले कहाँ के प्रसिद्ध है? लेटा जालोर और मेड़ता नागौर। खेसले कहाँ के प्रसिद्ध है? लेटा जालोर और मेड़ता नागौर के। लोही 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 क्या की, कहाँ की प्रसिद्ध है? लोही कहाँ की प्रसिद्ध है? नापासर और बीकानेर की। लोही कहाँ की प्रसिद्ध है? नापासर और बीकानेर की। नंबर तेरह, रंगाई छपाई बंधेज या टाई डाई। रंगाई छपाई जिसे oblique Bandhej oblique tie dye. रंगाई छपाई oblique Bandhej oblique tie dye. Number एक, चुनरी। चुनरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर की। चुनरी कपड़े पर छोटी छोटी बिंदियाँ होती है। चुनरी पर क्या होती है? कपड़े पर छोटी छोटी बिंदियाँ। धनक कहाँ का प्रसिद्ध है? धनक जयपुर और जोधपुर का। धनक कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर और जोधपुर का। धनक क्या होता है? कपड़े पर बड़ी बड़ी बिंदियाँ। चुनरी तो होती है कपड़े पर छोटी छोटी बिंदियाँ और धनक होता है कपड़े पर बड़ी बड़ी बिंदियाँ। नंबर तीन, लहरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का। लहरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का। लहरिया कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का। कपड़े पर एक तरफ से दूसरे तरफ लहरनुमा धारियाँ क्या कहलाती है? लहरिया। लहरिया क्या होता है? कपड़े पर एक तरफ से दूसरे तरफ तक लहरनुमा धारियाँ क्या कहलाती है? लहरिया। मोठड़े। मोठड़े क्या कहाँ के प्रसिद्ध हैं? मोठड़े, ये मोठड़े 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 कहाँ के प्रसिद्ध हैं? जोधपुर के। मोठड़े कहाँ के प्रसिद्ध हैं? जोधपुर के। कपड़े पर एक दूसरे को काटती हुई धारियाँ। मोठड़ी क्या होती है? कपड़े पर एक दूसरे को काटती हुई धारियाँ। नंबर पाँच, बलबूटेदार छपाई। बलबूटेदार छपाई कहाँ की प्रसिद्ध है? सांगानेर जयपुर की। बलबूटेदार छपाई कहाँ की प्रसिद्ध है? सांगानेर जयपुर की। नंबर छः, फूल पत्तियों एवं पशु पक्षियों की प्रिंट। फूल पत्तियों एवं पशु पक्षियों की प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? बगरू जयपुर की। फूल पत्तियों एवं पशु पक्षियों की प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? बगरू की। नंबर सात, अजरक प्रिंट। अजरक प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? बालोतरा बाड़मेर की। अजरक प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? बालोतरा बाड़मेर की। अजरक प्रिंट क्या होती है? लाल एवं हरे रंग की प्रिंट। अजरक प्रिंट क्या होती है? लाल एवं हरे रंग की प्रिंट अजरक प्रिंट कहलाती है। नंबर आठ, मलीर प्रिंट। नंबर आठ, मलीर प्रिंट क्या होती है?
बालोतरा बाड़मेर, बालोतरा बाड़मेर, बालोतरा बाड़मेर, बालोतरा बाड़मेर की क्या प्रसिद्ध है? मलीर प्रिंट। मलीर प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? बालोतरा बाड़मेर की। बालोतरा बाड़मेर, बालोतरा, बालोतरा बाड़मेर की अजरक मलीर प्रिंट प्रसिद्ध है। मलीर प्रिंट क्या होती है? काली एवं कथई रंग लालिमा लिए हुए। मलीर प्रिंट क्या होती है? काला और कथई रंग लालिमा लिए हुए मलीर प्रिंट कहलाता है। जाजम प्रिंट नंबर नौ, जाजम प्रिंट। जाजम प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? अकोला चित्तौड़गढ़। जाजम प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है? अकोला चित्तौड़गढ़। पोमचा कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का। पोमचा कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का। पोमचा क्या होता है? पीले रंग की ओढ़नी क्या कहलाती है? पोमचा। पोमचा जयपुर का प्रसिद्ध है और पीले रंग की ओढ़नी पोमचा कहलाता है। ओढ़नियों के प्रकार। ओढ़नियों के प्रकार। नंबर एक, केरी भात की ओढ़नी आदिवासी महिलाओं में प्रचलित है। केरी भात की ओढ़नी का प्रचलन किसमें है? आदिवासी महिलाओं में। नंबर दो, ताराभात की ओढ़नी। ताराभात की ओढ़नी का प्रचलन भी किसमें है? आदिवासी महिलाओं में। ताराभात की ओढ़नी का प्रचलन भी किसमें है? आदिवासी महिलाओं में। लहर भात की ओढ़नी, लहर भात की ओढ़, नंबर तीन, लहर भात की ओढ़नी। लहर भात की ओढ़नी का प्रचलन भी कितने किसमें है? आदिवासी महिलाओं में। नंबर चार, जवार भात की ओढ़नी। जवार भात की ओढ़नी का प्रचलन भी किसमें है? आदिवासी महिलाओं में। जवार भात की ओढ़नी भी किसमें प्रचलित है? आदिवासी महिलाओं में। बंदेज। बंदेज क्या होता है? बंदेज एक तकनीक है। बंदेज क्या है? बंदेज एक तकनीक है जिसे, जिसमें बांधकर रंग को रोका जाता है। बंदेज एक तकनीक है जिसमें बांधकर रंग को रोका जाता है। इसमें खत व बूंद की बंधाई के अनुसार अलंकरण बनते हैं। इसमें खत व बूंद की बंधाई जैसी करेंगे वैसे ही अलंकरण बनते हैं। इसमें खत व बूंद की बंधाई के अनुसार अलंकरण बनते हैं। बंदेज एक तकनीक है जिसमें बांधकर रंग को रोका जाता है। इसमें खत व बूंद की बंधाई के अनुसार अलंकरण बनते हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।